दोस्तों नमस्कार, नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में Jaipur का बैटरी ऑटो रिक्शा से लिया हुआ यह वीडियो आप एंजॉय करें और साथ में आपके साथ कुछ interesting news भी शेयर करता हूं, तो आपको यह नया तरीका अच्छा लगेगा। आप अपना कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पूरा देखें। शुरू करते हैं। पुलिस ने हेलमेट न पहनने पर काटा चालान, नाराज लाइनमैन ने काट दी थाने की बिजली। उत्तर प्रदेश के शामली में पुलिस और विद्युत विभाग के बीच एक गजब की तकरार देखने को मिली है। यहां बिजली विभाग के कर्मचारी ने पुलिस से बदला लेने के लिए थाने की बिजली ही काट दी, क्योंकि शामली में ट्रैफिक पुलिस ने लाइनमैन का चालान काटा था। इस बात नाराज लाइनमैन ने थाने की बिजली ही काट दी, क्योंकि थाने पर पचपन हजार रुपये बिजली का बिल बकाया था। लाइनमैन द्वारा थाने की बिजली काटे जाने का वीडियो अब सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल है। लाइनमैन ने थाना भवन पुलिस थाने की बिजली आपूर्ति काट दी। पुलिस ने हेलमेट न पहनने पर छह हजार रुपये का जुर्माना लगाया था। मोहम्मद मेहताब नाम के शख्स का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसमें बिजली की लाइन काट दी गई थी। हालांकि बिजली विभाग के अधिकारियों ने बिजली लाइन काटने के अलग अलग कारण बताए। बिजली विभाग के कनिष्ठ अभियंता अमितेश मौर्य ने दावा किया कि थाने में पचपन हजार रुपये से अधिक का बिल बकाया है और इसी वजह से बिजली कनेक्शन काटा गया। मौर्य ने आगे कोई टिप्पणी करने से इनकार कर दिया। बिजलीकर्मी द्वारा पुलिस स्टेशन की बिजली काटने का वीडियो सोशल मीडिया में जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में दिख रहा है कि शामली में थाना भवन थाने के बाहर लगे विद्युत पोल से बिजलीकर्मी थाने का कनेक्शन काट रहा है। वीडियो वायरल होते ही क्षेत्र में यह चर्चा का विषय बन गई। सोशल मीडिया यूजर तरह तरह के मजे ले रहे हैं। सोशल मीडिया में वायरल इस वीडियो की जब पड़ताल की गई तो संविदाकर्मी मेहताब ने थाने की बिजली काटने की पूरी कहानी बताई। लाइनमैन मेहताब का कहना है कि उसकी सैलरी सिर्फ पाँच हजार रुपये है, जबकि पुलिस वालों ने उसका छह हजार रुपये का चालान काट दिया। मेहताब ने कहा कि वो मोटरसाइकिल पर लाइन चेक करने के बाद आ रहा था। इस दौरान उसने हेलमेट नहीं पहना हुआ था। ट्रैफिक पुलिस ने उसे रोक लिया और हेलमेट के लिए कहा, जिस पर उसने कहा कि मैं विद्युत लाइन देखकर आ रहा हूं, जल्दी जल्दी में हेलमेट पहनना भूल गया। मेहताब ने बताया कि उसने पुलिस वालों से कहा कि आगे से वो हेलमेट का इस्तेमाल करेगा और ट्रैफिक नियमों का पालन भी करेगा, लेकिन पुलिस ने यह कहते हुए उसका चालान काट दिया कि विद्युत विभाग के कर्मचारी लूट खसोट करते हैं, अधिक बिल भेजते हैं और आप विद्युत कर्मचारी हैं तो चालान जरूर काटे जाएंगे, जबकि उसके सामने ही कई लोगों को उन्होंने बिना चालान काटे भी छोड़ दिया था। तो यह था आपके लिए पहला interesting news. आप अपना कमेंट करके जरूर बताएं।
और अगली न्यूज़ एक चोरी की है जो आप खुद ही सुन लीजिए। ब्रिटेन से एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है। राजधानी लंदन से चोरी हुई एक लग्जरी कार छापेमारी के दौरान पाकिस्तान के कराची से बरामद की गई है। ये कार ब्रिटेन से चुराकर पाकिस्तान लाई गई थी। पाकिस्तान के सीमा शुल्क अधिकारियों ने छापेमारी में luxury car Bentley Mulsanne sedan को कराची के एक बंगले से बरामद किया।
ब्रिटेन की राष्ट्रीय अपराध एजेंसी ने पाकिस्तान के सीमा शुल्क प्रवर्तन को कार चोरी होने की सूचना दी थी, जिसके बाद अधिकारियों ने कराची के बंगले में छापा मारा और वहां से यह महंगी कार बरामद की। जानकारी के मुताबिक छापेमारी में एक अन्य बंगले से भी बिना लाइसेंस के हथियार बरामद किए गए। सूत्रों ने बताया कि कार लंदन में कुछ हफ्ते पहले चोरी हो गई थी और गैंग में शामिल लोग पूर्वी यूरोपीय देश के एक शीर्ष राजनयिक के दस्तावेजों का इस्तेमाल करके कार को पाकिस्तान ले आए। ब्रिटेन की राष्ट्रीय अपराध एजेंसी द्वारा कार चोरी होने की सूचना दिए जाने के बाद पाक अधिकारियों ने बंगले पर छापा मारा और बेंटले मल्शन कार बरामद कर ली। बताया गया है कि उक्त राजनयिक को उसकी सरकार ने अब वापस बुला लिया है। इस गाड़ी की कीमत की बात करें तो यह कार तीन लाख डॉलर भारतीय करेंसी के मुताबिक दो करोड़ उनतालीस लाख चौबीस हज़ार सात सौ चौदह रुपये और पाकिस्तानी करेंसी के मुताबिक छः करोड़ सत्तावन लाख नब्बे हज़ार रुपये से ज़्यादा की है। यह ब्रांड की सबसे बड़ी और सबसे महंगी सेडान है। बता दें कि बंगले का मालिक इस मामले में दस्तावेज उपलब्ध नहीं करा पाया, जिसके बाद अधिकारियों ने उसे और कार बेचने वाले दलाल को अरेस्ट कर लिया। सीमा शुल्क अधिकारियों ने बताया कि कार का रजिस्ट्रेशन भी जाली है। सीमा शुल्क अधिकारियों द्वारा दर्ज की गई फर के मुताबिक चुराई गई कार की तस्करी की वजह से 30 करोड़ रुपए से ज्यादा के टैक्स की चोरी हुई। अधिकारी ने कहा कि वे अभी भी पूरे रैकेट के मुख्य मास्टरमाइंड की तलाश कर रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक ये कार बंगले के मालिक के बरामदे में खड़ी पाई गई। मालिक ने पूछताछ में बताया कि उसे किसी दूसरे व्यक्ति ने यह कार बेची थी। जिसने कार बेची उसने कहा था कि वो संबंधित अधिकारियों से डॉक्यूमेंट प्रोसेस को मंजूरी दिलवाएगा। पाकिस्तान के न्यूज़पेपर बिजनेस रिकॉर्डर की रिपोर्ट के मुताबिक ब्रिटेन की राष्ट्रीय अपराध एजेंसी से सूचना मिलने के बाद पाक अधिकारियों ने कराची में सुरक्षा कड़ी कर दी। जब तलाशी अभियान शुरू किया गया तो एक बंगले में ये लग्जरी कार खड़ी पाई गई। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
और अभी आगे बात कर लेते हैं सेहत के बारे में। पिछले काफी समय से हार्ट अटैक के मामलों में इजाफा हो रहा है। यह भी देखा जा रहा है कि जिम करते समय लोगों को हार्ट अटैक आ रहा है। हास्य कलाकार राजू श्रीवास्तव जिम में ट्रेडमिल पर दौड़ते हुए बेहोश होकर गिरे गए और उन्हें हार्ट अटैक आ गया। राजू अभी एम्स नई दिल्ली में वेंटिलेटर सपोर्ट पर है। हालांकि उनकी सेहत में सुधार हो रहा है। इससे पहले अभिनेता सिद्धार्थ शुक्ला, सिंगर केके और दक्षिण भारतीय फिल्मों के स्टार पुनीत की जान भी हार्ट अटैक से जा चुकी है। ये सभी काफी फिट नजर आते थे, लेकिन फिर में इनको हार्ट अटैक आ गया। ऐसे में जरूरी है कि हार्ट के मरीज और अन्य लोग भी जिम में सावधानी बरतें। आइए जानते हैं कि जिम करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। कोरोनरी हार्ट डिजीज और एक्सरसाइज के बीच एक संबंध है। हार्ट के मरीजों को लगता है कि वे एक्सरसाइज करके शरीर में कोलेस्ट्रॉल और शुगर के लेवल को कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन ऐसा हर मामले में होता नहीं है। जिम जाने या कोई भी एक्सरसाइज करने से पहले हार्ट के मरीजों को अपने फिजिशियन से सलाह लेनी चाहिए। डॉक्टर जब एक्सरसाइज के लिए कहें तभी करें।
यह भी पूछें कि कितनी लिमिट में एक्सरसाइज करनी है। अगर कोई व्यक्ति पहले से ही कोरोनरी हार्ट डिजीज से पीड़ित है तो उसे एक्सरसाइज करते समय काफ़ी सावधानी बरतनी चाहिए। अगर पहले से ही हार्ट की बीमारियों से पीड़ित है तो इस बात की जानकारी जिम ट्रेनर को ज़रूर दें। जिम में हैवी वर्कआउट न करें। ट्रेडमिल पर 20 मिनट से ज़्यादा समय तक न रनिंग न करें। इस बात पर जिम ट्रेनर को भी ध्यान देना चाहिए कि हार्ट का मरीज 20 मिनट से ज़्यादा और 10 से अधिक की स्पीड पर ट्रेडमिल का प्रयोग नहीं करे। जिम के अंदर फर्स्ट एड की व्यवस्था होनी चाहिए। इसको लेकर एक गाइडलाइन बने। जिम के ट्रेनर या अन्य स्टाफ को सीपीआर देने की जानकारी होनी चाहिए। अगर वर्कआउट करने के दौरान कोई व्यक्ति बेहोश होकर गिर जाता है और उसके कार्डियक अरेस्ट आता है तो सीपीआर देकर उसकी जान बचाई जा सकती है और समय रहते उसे नज़दीकी अस्पताल में भर्ती कराया जा सकता है। हार्ट के मरीजों को अपने इलाज में लापरवाही नहीं करनी चाहिए। ऐसे मरीज नियमित रूप से अपने डॉक्टर के पास फॉलोअप के लिए जाएं और अगर कोई भी परेशानी हो रही है तो डॉक्टर को ज़रूर बताएं। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं यह वीडियो कैसा लगा। चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आगे आने वाले वीडियो आप तक टाइम पर पहुंच सके। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं इसी उम्मीद के साथ। जय हिंद, जय भारत।